हलो फ्रेंज बेलकम तू स्टडी ट्रिक्स इस लेक्टर सीरीज में हम डिसक्स कर रहे हैं रेलेवे एंटीपीसी और गुरुपडी के लिए यूद कमपडिशन टाइम्स के मॉस्ट इंपोर्टन कोस्टन जिसमें आज हम डिसक्स करेंगे कैमिस्टी का पार्ट नमबर 23 दोस्तो इससे पहले हम फिजिक्स और बायो के भी आपको पार्ट प्रोवाइट करा रहे हैं तो उन्हें भी आप देख सकते हैं तो चलिए श्टार्ट करते हैं आज का वीडियो तो हमारा पहला कोस्टन दिया गया है जीवाश इदन जलने पर मुक्त कार्वन नाइट्रोजन और सलपर के ऑक्साइट कहलाते हैं दोस्तों इन्हें हम क्या कहते हैं आपको इसे ध्यान रखना है अम लिए ऑक्साइट ऑप्सन नमबर हमारा ये करेक्ट हो जाएगा जीवा ठोश कोईला को तरल हाइडोकार्वन में परीवर्थित करने वाली तिरिविया को कहते हैं दोस्तों क्या कहते हैं से हम द्रिवी करण ऑप्सन नमबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा जीवी करण अगला कुस्त धेए लहा मैं और पिट्रोलियम के दहिन का पेड़ाम के ऑक्स कि अगला कोस्टन देखते हैं कि सी एंजी का मुख खटक क्या है तो सी एंजी का मुख खटक क्या होता है आपको इसे ध्यान रखना है दोस्तों मीथेन क्या होता है मीथेन आप इस चीट को ध्यान रखेंगे इसमें लगब कितनी होती है 75 से 98% कि मीथेन होती है किसमें सी के पूर दहन के पर्दाम सरूप निमने कितम में से क्या प्रापत होता है कारबंडा यॉक्साइड और जल्ड ओप्छन नमबर हमारा वी करेक्ट हो जाएगा इसको आप ध्यान रखेंगे अगला कौस्टन देखते हैं मीथेन चार से गुणा कर देंगे कितना हो जागा चार तो कितना हो जागा यह 16 तो इसमें हमारा ऑप्सिन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा तो आपको इस तरह के कोस्टन दियान डखना है पूछ सकते हैं एक्जाम में अगला कोस्टन दिया गया है हमारा डैस का उप्योग मोटर बहानों से इनन के रूप में बल्ड रहा है तो किसका बल्ड रहा है कंप्रेस नेचरल गैस का यानि की सी एन जी का तो इसमें ऑप्सिन से क stabilize के और घुट होटे आपको जाएगा के नब्लिकित से क्या साइन का गुल है तो इन में से का मातरा में मिशायलेतों कि उत्ति होती है सवक्षीदन सर्व सूलम होते हैं और यह किफायती भी होते हैं इनके पारे में यह पॉइंट जियान रखेंगे आप अगला कोस्टन देखते हैं ल पीजी का मुखः खटक क्या है तो ल पीजी का मुखः खटक क्या होता है विआते उसके वाद सम्हें चimni प्रोप की चारों में पिट्रॉल के साथ इन के रूप में भी Japan का ऑप्सणन नमेरा ए Mayor करेक्ट उजाएगा आःतनोल का फॉर्मूलां द्यान डगें एफ फ्य फाइब ओड़ आप इसके फॉर्मूले को द्यान रखें हो सकता है एक्रinfl forgiven कि आप से पूझ लें कि ए आध्यों को ही द्रेख्षन देखते हैं जो मिस्र धातू एक है तो मिस्र धातू क्या चीज़ है एक समांगी मिस्रल ऑप्सन नमबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा समांगी मिस्रल अगला कोस्चन देखते हैं कि आयरन की हीटिंग एलिमेंट बनाने के लिए निम्लिकित में से किस पदार्द का उप्योग किया जाता है दोस्तों के लिए इसका करते हैं नायकरॉम मिस्र धातूर यूज करते हैं और सण नमबर अमारा बीकरेक्ट हो जाएगा अगला कोस्चन देखते हैं कांसा की मिश्रधात हुए तो कांसा किसकी मिश्रधात हुए जिंक एंड आइरन की नहीं गलत है इसमें तो किसकी है तांबय और टिंकी कॉपर और ऐसे इनकी आपको इसे ध्यान रखना और नमर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखते हैं पीतल नम्न मेंसे किस से बनी एक मिश्रधात हुए दोस्तों पीतल एक मिश्रधात हुए किस से बनी होती है कॉपर और जस्ते से थे यानि की सी यू पिलस जैड एंड से तो आप इसे को ध्यान रखेंगे कॉपर और जिंक से मिलकर क्या बनता है पीत अगला कोस्टन देखते हैं निम्लिकित में से कौन सी तामवा और जस्ता की मिस्र धात हुए तो कौपर और जिंक कौपर और जिंक से मिलकर क्या बनता है आपको इसे ध्यान लखना है पीतल आप्सन नंमर हमाहरा ses li क्रेक्थ हो जाएगा या पिछले कोफन में आपको बताया भी है अगला कोस्टन देखते हैं पीतल को सी मिस्र धात हुए तो पीद ऑस की मिस्र धात हुए कॉपर और जिल्कू की यानि कि जस्ते की कि लेका Ashवार और प। कि है क्वा कॉस्चन देखता हैं लिट्व लके घटक क्या है तो आप देख सकती है कि कुश्चन को किस तरह से बड़ा पर रिपीट करके पूछ रहें तो तामबा और जस्ता ऑपसन नमबर हमारा डी-कर्रेक्ट हो जाएगा अगला कॉस्टन देखते हैं निमन में से कौन सी मिसर धातु में टिन होती है तो टिन किसमें होती है में कि ऑप्सेन नम्बर हमारा बीकरेक्ट हो जाएगा स्वेल पीजल किसने मिलकर बनता है और तो आपको इससे ध्यान रखना है कि ऑप्सन नमबर में हमारा बीकरेक्ट हो जाएगा अगला कॉस्चन देखते हैं डैस मिजर धातु में टिन होता है तो किस में होता है सोल्डर में ऑप्शन नमबर हमारा डीकरेक्ट हो जाएगा अगला question देखते हैं एक और दो रुपिये के सिक्के से बनते हैं दोस्तों एक और दो रुपिये के सिक्के किसे बने होते हैं आपको इसे ध्यान रखना है स्वेलिटिक स्टेंडलेस स्टील से option number हमारा ये correct हो जाएगा इसको आप ध्यान रखेंगे अगला कोस्टन देखते हैं निमलिकित में से कौन सी धातू पारत धातू मिसरल का गठन करती है जब इसे किसी धातू के साथ मिसरित किया जाता है तो कौन करती है आप इसको ध्यान दखेंगे पारा यानि की हजी तो अप्सन नमबर हमारा डीकरेक्ट हो जाएगा इसका परमाडू किरमान कितना होता है असी आप इसको भी ज्यान रखें हो सकता है एक्जाम में ये भी पूछ ले दोस्तो रसाइनिक जगत में केवल यही धातू साधरल ताप और दाप पर द्रवबस्ता में रहती है इस चीज को आप ध्यान रखेंगे इसके बारे में ये इंपोर्टिंट पॉइंट है एक्जाम में पूछा जा चुका है अगला कॉस्टन देखते है तंकाई यानि कि सोल्टरिंग के लिए का प्रियोग किया जाता है तो सोल्टरिंग के लिए किसका प्रियोग किया जाता है आपको ध्यान रखना है सीजा इबं टिन का यानि कि पी बी और आइसे इन का ऑप्सन नमबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा अगला कॉस्टन देखते हैं सोल्डर टांका के घटक होते हैं तो कौन होते हैं पी बी और आइसे इन कि यानि सीजा और टिन ऑप्सन नमबर हमारा एक रेक्ट हो जाएगा इसको आप ध्यान रखेंगे अगला कॉस्टन देखते हैं असंगत यूगम का पता लगाएं तो इसमें से आपको असंगत यूगम का पता लगाना है तो मैगनीसियम वा रजट स्टेनलेस स्टील ऑप्सन नमबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा अगला कॉस्टन देखते हैं निमलिकित में से भिन कोचने तो आपको भिन बताना है अलमुनियम, लोहा, पीतल, तामबा तो इन में से दोस्तो पीतल क्या एक मिसर धातु है बाकी सब क्या है तद्पे तो आप्सन नमबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा पीतल पीतल किस्टे मिलकर बना होता है मैं आपको बता भी चुका हूँ कॉपर और जिंक से अगला कॉस्टन देखते हैं स्टेनलेस स्टील क्या है दोस्तो स्टेनलेस स्टील क्या होती है मिसर धातु आप्सन नमबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा स्टेनलेस स्टील इस पात की मिसर धातु है इसमें लोहा, कार्बन, क्रोमियम, निकल का मिसरल पाय जाते हैं दोस्तों ये कटोर होती है, इसमें जंग भी नहीं लगती है इसका उप्योग बरतन, बिलेड, बल्ब बनाने में हम करते हैं आप ये पॉइंट भी ध्यान रखें इसके बारे में अगला कोस्टन देखते हैं इस्टेनलेस स्टील का अविसकार किस ने किया था? दोस्तों, स्टेनलेस स्टील का अविसकार किस ने किया था? हैरी ब्रेयलीने, ओप्सन नमबर हमारा सीकरेक्ट हो जाएगा अगला कोस्टन देखते हैं निम्लिकित में से कौन सा उच्चितम तापमान पर आसानी से अक्षिग्रेट यानी की जलता नहीं होता है तो कौन नहीं होता है मिसर धातू ऑप्शन नमबर हमारा डीकरेक्ट हो जाएगा दो या दो स्याधिक धातू के मिसरल से बने नए पदार्थ को हम क्या कहते हैं मिसर है अगला कोश्चन देखते हैं विछ तापमान प्राप्त करने के लिए इलक्ट्रिक तापन और कलों में समानता का प्रियोग किया जाता है तो किसका प्रियोग किया जाता है? EROICA Option number हमारा D-Correct हो जाएगा इसको आप जहान रखेंगे अगला कोस्टन देखते हैं सोने को तामे के साथ मिस्रित किया जाता है दोस्तों सोने को तामे के साथ मिस्रित करते हैं सोने को कठोर बनाने के लिए Option number हमारा D-Correct हो जाएगा सोना एक धातु है यह मुलायम तन अधाद बरदिनी है और पीली और चमकदार उसमा बाव विदुत की सुचालग धातु होती है तो इस चीज़ को आप ज्यान दखेंगे अगला कोशन देखते हैं निम्लेकित में से कौन सी धातु चार घटकों से बनी होती है तो कौन सी धातु चार घटकों से मिलकर बनी होती है आपको इसे बताना है तो नाइक्रोम Option number हमारा B-Correct हो जाएगा दोस्तो नाइक्रोम चार घटकों से मिलकर बनी होती है यहां चुमबकी गुड़ों वाली यह चुमबकी गुड़ों वाली मिसर धातु हुए मुखे ताज में निकिल क्या क्या होते हैं निकिल और किरोमियूम फेरस यानि कि लोहा इन सबसे मिलकर ये बन ही होती है तो इस चीज़ का आप दिहान रखेंगे अगला कॉस्चन देखते हैं जब लोहे को डैस और के साथ मिसरित किया जाता है तब हमें स्टेनलिस स्टील प्राप्ट होती है दोस्तो जब लोहे को निकल और क्रॉमियम के साथ मिस्रत किया जाता है तब हमें क्या मिलता ही स्टेनलेस इस्टेल स्टेनलेस स्टेल कौन सी होती जंग रोधी स्टेल यानि कि इस पर जंग नहीं आती है अगला कोस्टन देखते हैं यदि एक किलोग्राम मिसर धातु में 32% कॉपर 40% जिंक और 6 निकल है तो मिस्र धातों में कॉपर की मात्रा कितनी होगी दोस्तों कॉपर कितना दिया गया है कुल मिला के आपके कॉपर की मात्रा बताना है तो कितना बचीए 32% और नीचे आप सॉल लिखेंगे और 1000 से मल्टिप्लाई कर देंगे क्योंकि आपको ग्राम में निकालना है तो इसे हम स अगला question देखते हैं किसी मिझर धातु की एक धातु यदी मर करी है तो भो धातु कहलाएगी दोस्तों भो धातु क्या कहलाएगी आपको इसे ध्यान रखना है अमलगम option number हमारा के । हमारा क्या बनटा है तब हमारा क्या बनता है अमल गम है मंत तो आपते ए एक्याम अलग अलग तरह से कुल सकते हैं कि मरकरी के संग कोई धाथु दे सकते हैं आपको ध्यान लखना क्या अज़या हमेशा़ अलग गम बनेगा यह सी ध्यान लखेंगे आगला कॉस्ट injet time पुरत करके बनाया जाता है कि किसी में बनाया जाता है कॉपरों निकिल को ओप्सन नम्बर हमारा यह क्रेक्ट हो जाएगा अगला कोश्चन देखते हैं नाइक रोकिंज्ट ना क्या है जो जो कि एक दोस्तों नाइक रोकिंज्ट तो यह होता है अगलाय को are lack program किसकी मिसर धात हुए दोस्तों किसकी मिसर धात हुए तो वो निकल, क्रॉमियम, आइमेन और फिरस तो से चारराधिव से मिलकर बनती है क्या कौन नाURE कौस्ट对ल को अगला कोस्टन दहते हैं ब्राउन्ज के अभर्यब क्या होते थैं? दोस्तों ब्राउन्ज के अभर्यब आपको बताना है क्या होते हैं? कोपर और यानि कि कि आपको इसे द्यान रखना इसिकों क्या कहते हैं पीतल एक सुरी कासा बोलते हैं कि कासा अगला कॉस्ण देखते हैं इन में से कौन से का मुख को अब याज कहे तो इन हमारा यह नहीं के सब्सक्रीजन को हमारा जाएगा है अगला जाता है कि alan कि निमल्वेक द्वारा न्मिशक्ति किया जाता है तो कि द्वारा निश्क्राइटा जाता है आपको इसको द्यान रखना है में उश्की मिनल्वम। option number हमारा decret हो जाएगा अगला question देखते हैं Dash धातु केबल बिदो दब गठन द्वारा निकाला जाता है तो किसे निकाला जाता है Automonyum को Author palabra מא tu केबल बिदोड अब गठन के द्वारा निकालते हैं option a crack हो जाएगा अगला question देखते हैं निम्लिकित में से किस अभी करिया द्वारा उच्छ पिर्तिकरिया वाली धातुओं को शुद्ध पिगले हुए आयस्क से लिसका असन होता है तो किस में होता है इलक्ट्रोलिसिस में ऑप्सन नमबर हमारा बीकरेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन देखते हैं तो आपको इसे बताना अगला कोशन नहीं मारा गैलेना किसका आयास कोता है दोस्तों आपको इसे बताना है सी से का सब्सक्राonds नमबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा यानि कि किसका आयस कोता है पको इसे बताना की इस जाएगा अगला कोशन देखते हैं डैस ऐलुमिनियम का सबसे महातपूल ऐसक है तो कौन सा इन में से ऐलुमिनियम का बहुत पराना ऐसक है बॉक्साइट ऑप्सन नमबर हमारा डीकरेक्ट हो जाएगा इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे दोस्तों ऐलुमिनियम के और ऐसक कोरंडम फेल्सपार ग्रायूलाइ यहान रखेंगे एक्जाम में यह वी आप से पूछ सकते हैं है कि अगला क्ombों दोस्तों नमबर हमारा यह करक्ट हो जाएगा दोस्तों अप्चेत होने वाले ऑक्साइडों के निसकासन में किया जाता है इस चीज को आप ज्यान रखेंगे अगला कोस्टन देखते हैं ऑक्सीजन की उपस्टिती में आयसको को गरम करने की ग्रिया को कहा जाता है तो क्या कहते हैं हम इसे बंजन ऑप्चन नमबर हमारा एक सी करेक् की में रखा जाता है तो किसमें रखा जाता है जल इवम चीर के तेल के मिस्टरल से बड़ी एक टंकी में रखा जाता है ऑप्चन नमबर हमारा भी करेक्ट हो जाएगा आप इस चीज को ध्यान रखेंगे अगला कोस्टन देखते हैं फेन पिलबन विदी का उपियोग डैस इसके सांधिकरल के लिए किया जाता है तो किसके सांधिकरल के लिए इसका यूज करते हैं इस चीज को आप ध्यान रखेंगे सलपाइट के सलपाइड इसके ऑप्चन नमबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा अगला कोस्टन देखते हैं धातुकरम एक प्रिक्रिया है तो दोस कर liberal कई सबस्क्राइक नबर हमारा सिट हो जाएगा है इस जीज़ को आप दिहाना रखेंगे अगला question देखते हैं सिने वार एक isk है तो सिने वार एक isk इसका है पारिका यानि कि HD का option number हमारा C correct हो जाएगा अगला question देखते हैं निमलिकुत में से कौन सा पारिका isk है सिने बार option number एक रहुत हो जाएगा धोस्तो यह था कईमिस्टी का part number 20 आई होप आपने इसकी प्रैक्टिस अच्छे से की होगी उम्मीद करता हूँ आपने अच्छे से प्रैक्टिस किए तो आने वाले एक्जाम में जरूर हैल्प मिलेगी आप लोगों से रेक्वेश्ट ए वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर तब तक के लिए जय हिंद जय भारत